हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छा हूँ। और देखिए, मैंने गर्मी का तोड़ लेके आया हूँ, बेहतरीन ज़बरदस्त तरीके से पन्ना। पन्ना पीजिए, गर्मी से बचे रहिए। अपने बच्चों को स्कूल भेजिए तो पन्ना पिला के भेजिए। ऑफिस लोग जाएं, काम पे जाएं, पन्ना पी के जाएं। तो बेहतरीन तरीके से मैंने बनाया। देखिए कितना मज़ेदार पन्ना बना है। और मेरे recipe आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और कैसा लगा। और देखिए कितना अच्छा बनाया। चलिए शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, पन्ना बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मुझको चाहिए आम। देखिए कितना ज़बरदस्त आम है, मज़ा आ जाता है जब आम खाओ, ज़रा सा कच्चा आम नमक से खाओ तो वाह क्या मज़ा आता है। इसके लिए हमने थोड़ा सा लिया पुदीना, शक्कर, अदरक, दोनों तरीके के मैंने नमक ले लिए हैं, ठीक। और उसके बाद ये है आपका काली मिर्च, सौंफ और भुना हुआ ज़ीरा। अब बनाना शुरू करते हैं, आपको दिखाते हैं। मेरी तरह बनाइएगा आप लोग, मज़े आ जाएंगे। पुराने ज़माने में लोग पन्ना भून के बनाते थे, मैं उबाल के और भून के दोनों तरीके से बनाऊंगा, आपको दिखाऊंगा। तो मैंने दो आम उबालने के लिए रख लिए हैं। पूरा पानी इसमें नहीं डालना है, ये भाप से इसको गला लेना है। अब ये हो जाता है, उसके बाद फिर आपको दिखाता हूँ। ये आम देखिए अच्छे से उबल गए हैं। अब ठंडा होने के लिए रख दिया है। अब इसका पल्प निकालते हैं। ये आम देखिए मैंने भूनने के लिए रख दिया है। अच्छी तरीके से इसको भून लेंगे और उसके भूनने के बाद आपको दिखाते हैं किस तरह से दोनों चीज़ों आम से बनाई जाती हैं। उबले हुए आम, भुने हुए आम से बेहतरीन तरीके से बना के दिखाता हूँ आप लोगों को, ठीक है। हर तरफ से इसको उलट पुलट के आम को भून लेना है बहुत कायदे से। ये देखिए इस तरह से आम को भून लेना है, पूरा कायदे से भूनना है आम। सब चीज़ों का फाउन फाइन से पाउडर बना लेते हैं। बहुत गौर से देखते रहिएगा बनाते किस तरह मैं बनाता हूँ। ये देखिए शक्कर भी गई इसमें। ये देखिए अब भुना ज़ीरा। अब इसके बेहतरीन तरीके से बनाता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको। ये देखिए इसका देखिए फाइन से पाउडर बन गया है। अब अगला प्रोसेस आपको करके दिखाता हूँ। ये उबला हुआ आम है, अब इसका देखिए पल्प निकालता हूँ।
ये देखिए, इस तरह इसका निकालता हूँ पल्प। ये लू जहाँ चलती है, जिस इलाकों में लू चलती है ना, उसमें ये बहुत अच्छा होता है। पीना पेट में रहेगी तो लू नहीं लगेगी। फिर ये ये देखिए, इसका इस तरह से गूदा निकाल लेते हैं बेहतरीन तरीके से। ये देखिए आप, पूरा कायदे से ये इसका, आहा हा, क्या निकला भाई। ये देखिए आप, ये। और इसको अगर पेट में रहेगा, जब गर्मी ज़्यादा होती, गर्म हवाएं चलती हैं, तो अगर ये पेट में एक गिलास भी आपके रहेगा तो गर्म हवा आपको नुकसान नहीं करेगी। जिसको लू लोग बोलते हैं, वो लू फिर आपको लग नहीं सकती अगर ये पेट में पन्ना आपके एक गिलास रहेगा। और बहुत आसान है बनाना, और आम तो हर जगह मिल ही जाते हैं कायदे से। तो बनाइए, ख़ुद भी पीजिए, बच्चों को पिलाइए, घर में और लोगों को पिलाइए जो धूप में बाहर निकलते हैं, काम के लिए जाते हैं, उनको पिलाइए। भुना हुआ आम जो था उसको भी देखिए मैं इस, इस तरह से उसको छील लेता हूँ। ये देखिए, और छीलने के बाद इसका भी सब गूदा निकाल ले रहा हूँ। आहा हा, मिक्सी का जार है उसमें इसको कर ले रहा हूँ। अभी बहुत गर्म है ये। ये देखिए, ये तीनों आम को मैंने गूदा निकाल लिया है। अब देखिए इसमें और जो आइटम रखे थे वो मैं डाल देने, पुदीना मैंने इसमें डाल दिया, अदरक वो भी इसमें गई देखिए, और जो मैंने मसाले लेके पाउडर बनाया था देखिए पूरा इसमें डाल दे रहा हूँ इसमें, ठीक। और उसके बाद अच्छा सा फाइन सा एक पेस्ट बना लेते हैं बेहतरीन तरीके से। मिक्सी के जार में देखिए मैंने कर दिया है, बहुत अच्छा पेस्ट बना है, इतनी खुशबू आ रही है। आहा, मेरी तरीके से बनाइएगा ना तो बहुत मज़ा आएगा आपको। आहा, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, मैं फटाफट सोच रहा हूँ पी लूँ। देखिए बन के तैयार है। अब देखिए बनाना शुरू करता हूँ। ये पेस्ट जो मैंने बना रखा था ये मैंने देखिए इसमें डाला। देख रहे हैं कितना ज़बरदस्त, दो चम्मच उससे थोड़ा ज़्यादा अपने हिसाब से आप डाल लीजिएगा। उसके बाद देखिए इसमें, आहा क्या बात है, ये बर्फ़ गई है, देखिए कितने ज़बरदस्त बर्फ़, ये देखिए। अब ये देखिए इसमें मैंने डाला पानी। अब इसके बाद इसको चलाता हूँ, देखिए आप कितना ज़बरदस्त पन्ना आया है, एकदम तरोताज़गी आ जाएगी। मेरे हिसाब से बनाइएगा, समझ गए ना, मेरे हिसाब से बनाइएगा। देखिए कितना ज़बरदस्त बना है। लू तो आसपास नहीं आएगी, अगर एक गिलास आप पी के धूप में भी निकल जाइए तब भी कुछ नहीं होने वाला है। मेरे हिसाब से बनाइए, मज़े आ जाएंगे भाई। ये देखिए आप।